जम्मो कश्मीर में बेरोजगारी एक संगीन मसला बना हुआ है सरकारी नौकरी न मिलने की वज़े से पढ़ी लिखे नौजवान एहसासे कमतरी का शिकार हो रहे हैं बेश्तर नौजवान समाजी बुड़ाईयों और मनश्यात की लत्मे मुपतला हो रहे हैं लेकिन कुछ पढ़ी लिखे नौजवान खुद के लिए ही नहीं बलकि दूसरों के लिए भी रोजगार के मुवाके फराहिम करते आ रहे हैं ऐसी ही एक अनोखी पहल जिला अनंत्नाक के खनावल इलाके से तालुक रखने वाले रोहेल रशीद नामी नौजवान ने की है रोहेल रशीद ने मीनी बस को रिस्तुरा में तबदील करके एक मिसाल कायम की 28 साला रोहेल ने दो बरस कबल M.C.A. की डिगरी मुकमल की उन्होंने अपना कारोबार शुरू किया यहां पर दो दीन ही है तो हमने सुचा हम स्टार्ट करेंगे किसी टूरिश डेस्टिनेशन पर रखेंगे जहां पर हमारा बिजनिस थोड़ा चल पाए तो हमारे जहन में ऐसी ही आया इस अनोखे ख्याल ने रुहेल की तर्जे जिन्दगी को ही बदल दिया और आज रुहेल दूसरों को भी रोजगार फराहम कर रहे है रुहेल ने अपने मॉबाइल रेस्टोरान का नाम भी टेस्ट ट्रक रखा है जो इन दिनों मारूफ सियाहती मकाम पहलगाम के हसीन मकामात पर सैलानियों में काफी मकबूल है रुहेल ने खरीदारों को रागिब करने के लिए अपनी मीनी बस को सजा कर दीदजेब बनाया है उन्होंने बस के अंदर एक छोटा सा किचन नस्ब किया है जिसमें फ्रिज, वाश बेसिन वदीगर कई सहूलिया भी तस्तियाब है रोहेल ने मुबाइल रिस्तोरां की शुरुआद पहल गाम में के लिए की है। रोहेल पहलगाम में सयाहो को मुक्तलिफ अक्साम के फास्ट फूड, बिर्यानी, जाए, कौफी, वदीगर मश्रोबात फ्रोगत करते हैं। इस अनोखे रिस्तोरान को सयाह काफी पसंद करते हैं। सयाह रिस्तोरान पर दस्तियाब मुख्तलिफ अक्साम के अश्या शौक से खाते हैं। और रिस्तोरान के मालिक रुहैल के इस अनोखी पहल की खूब तारीफे करते हैं। जो ने देखा ना यहाँ है दुकान तो अच्छा लगा बजी। कम ज़न यहाँ से जाएगा, कम ज़न है एक राफ टी। यह अच्छी बात है। उन्हें मनलब सेल्फ एंपलाइमेंट है। इनको भी किए बेकार लोग थे। तो इनको भी अच्छा लगेगा। यह एच्छी बात हैं इनके लिए। मुझे बहुत अच्छा और अनोखा लगा इनका पेशा इनको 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 अच्छा लगा है। और चाई भी बहुत बढ़िया है। रोहल का कहना है कि वो मुस्तक्मिल में इस कारोबार को मजीद फरोग देने की कोशिश करेंगे ताके बीरोजवानों को रोजवानों को रोजवानों को फराहिम किया जा सके। हमें यहां पर जोपीस है वो थोड़ ऐखर ही मिलता है में 500 टॉपीस बेते है पर देकंगे हो हम हमारे अउसाब से क्योंकि हमने कि अस्टार्ट किया कँ अभी तो 500 जो बहुत ही कॉसली पड़ खर रहा है हो जो थोड़े मुशीप स्या भी चार्ज है वो थोड़े tehdyeं व स तो हम तो कुछ जब करेंगे तो सरकार को हमें हल्व करनी चाहिए इस मामले में कम से कम हमारा फीस कम होना चाहिए ऐसे नौजवान उन पड़े लिखे नौजवान के लिए एक मशेल राह हैं जो सरकारी नौकरियों के पीछे अपना वकत जाया करते हैं या फिर समाजी बुरा और मनोशाथ के लाट में मुख्तला हो रहे हैं यकीनी तोर पर सरकारी सता पर इनकी पजीराई होनी चाहिए ताकि ये ना सिर्फ अपने लिए रोजगार कमा सके बलके दोसरों को भी रोजगार के मौाक्व फराम कर सके इत्वी भारत के लिए पहल गाम से मीर इश्पार पहल कर सकता है